हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp queen Himanshi ma'am में। तो पिछली क्लास में हमने क्लास थर्ड और फोर्थ के NCERT बेस्ड कुछ क्वेश्चंस किए थे। तो आज की क्लास में हम उसी के आगे वाले क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए क्लास को सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिए, फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, फिर क्लास को स्टार्ट किया जाए। देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत के कर्नाटक राज्य में बच्चों को भी गांव की पंचायत का सदस्य बनाया जाता है, उस पंचायत संघ का नाम क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। भारत के कर्नाटक राज्य में बच्चों को भी पंचायत संघ का सदस्य बनाया जाता है, उस पंचायत संघ का नाम क्या हो जाएगा ये आप लोगों को बताना है। आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो सभी को पता होना चाहिए, उसे भीमा संघ या भीम संघ बोलते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, कफ परेड भारत के किस शहर में स्थित है? चलिए बताइए, कफ परेड जो है वह भारत के किस शहर में स्थित है? क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर दीजिए। कफ परेड भारत के किस शहर में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी किया है हो जाएगा बिल्कुल सही, कफ परेड मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जो पाया जाता है। चलिए बताइए, जो रेगिस्तानी ओक है यानी जो डेजर्ट ओक है, यह पेड़ कहाँ पाया जाता है, यह आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर एक है अबू धाबी में, ऑप्शन नंबर टू है ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन नंबर थ्री है राजस्थान के रेगिस्तानों में, ऑप्शन नंबर थ्री है संयुक्त अरब अमीरात के रेगिस्तानों में। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर दीजिए, क्या रहेगा इसका सही आंसर? तो क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी किया रहेगा बिल्कुल सही, यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? यानी आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से वह कौन सा समूह है जिसमें सारे जड़ों के नाम दिए गए हैं? ऑप्शन नंबर एक है चुकंदर आलू अदरक, ऑप्शन नंबर टू है गाजर हल्दी अदरक, ऑप्शन नंबर थ्री है शकरकंदी मूली हल्दी और ऑप्शन नंबर फोर है गाजर चुकंदर और मूली। चलिए बताइए इनमें से वह कौन सा विकल्प हो जाएगा जिसमें सारी जड़ें के नाम लिखे हुए हैं? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर दीजिए। तो सभी को पता होना चाहिए गाजर चुकंदर और मूली जो होती है ये सारी जड़ें होती हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, कक्षा अध्यापिका ने छात्रों को चीनी को पानी में घोलने हेतु क्रियाकलाप कराया। किस विधि के दौरान चीनी पानी में जल्दी घुल जाएगी? एक अध्यापिका है, उसने छात्रों को से बोला है कि आपको चीनी को पानी में घोलना है, तो किस क्रियाकलाप द्वारा चीनी जो है पानी में जल्दी घुल जाएगी? ऑप्शन नंबर एक है जमाना यानी फ्रीजिंग, ऑप्शन नंबर टू है उबालना यानी बॉइलिंग, ऑप्शन नंबर थ्री है हिलाना, ऑप्शन नंबर फोर है शांत रख देना। चलिए बताइए इनमें से वह कौन सा ऑप्शन हो जाएगा जिसकी सहायता से चीनी जल्दी गल जाएगी? तो क्वेश्चन नंबर बीस का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी किया है हो जाएगा बिल्कुल सही, उबालने से चीनी जल्दी घुल जाएगी यानी बॉइलिंग करने से चीनी जो है पानी में जल्दी घुल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वर्षा जल संचयन का सबसे प्रमुख उपयोग है। जो वर्षा का जल भंडारण किया जाता है उसका सबसे अच्छा उपयोग क्या हो जाएगा ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर एक है सिंचाई, ऑप्शन नंबर टू है कृषि, ऑप्शन नंबर थ्री है पेयजल, ऑप्शन नंबर फोर है भूमिगत जल स्तर वृद्धि। चलिए बताइए वर्षा जल संचयन का सबसे प्रमुख उपयोग क्या हो जाएगा? आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी किया हो जाएगा बिल्कुल सही, कृषि के लिए उपयोगी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं है? यानी जो बरगद का पेड़ होता है उसकी जो जड़ें होती हैं उनकी कौन सी विशेषताएं नहीं हैं? नीचे चार विशेषताएं लिखी गई हैं, इनमें से आपको निगेटिव वाला छांटना है और इसका आंसर देना है। पहला है जड़ें खंभों की तरह पेड़ को सहायता प्रदान करती हैं। दूसरा है जड़ें शाखाओं से नीचे लटकती हैं। तीसरा है इसमें ज़मीन के भीतर भी जड़ें होती हैं। चौथा है जड़ें भोजन का भंडारण करती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर दीजिए। इसका विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर फोर जिसने भी लगाया होगा बिल्कुल सही, जड़ें भोजन का भंडारण नहीं करती हैं, ये आप लोगों को पता ही होना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, रेगिस्तानी ओक के बारे में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। अब आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें रेगिस्तानी ओक के बारे में बात कही गई है, तो चलिए इसको देखते हैं। पहला ऑप्शन है रेगिस्तानी ओक एक वृक्ष है जिसकी ऊंचाई हमारे क्लासरूम के कमरे के लगभग बराबर अर्थात चार मीटर होती है। दूसरा ऑप्शन है इस वृक्ष की जड़ें नीचे वृक्ष की ऊंचाई की लगभग तीस गुनी गहराई तक ज़मीन में भीतर जाती हैं जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं। तीसरा ऑप्शन है इस वृक्ष के तने में पानी एकत्र होता है। और चौथा ऑप्शन है यह वृक्ष अबू धाबी में पाया जाता है। चलिए इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर दीजिए, क्या आंसर हो जाएगा इसका बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर बताइए क्या हो जाएगा सही।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, यानी ए बी सी इसका आंसर सही था और डी वाला जो था यह गलत हो जाएगा। यह अबू धाबी में नहीं, यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से किस राज्य में चावल की फसल कटाई पर बिहू त्यौहार मनाया जाता है? चलिए बताइए किस राज्य में फसल की कटाई पर बिहू त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर एक है मिजोरम, ऑप्शन नंबर टू है नागालैंड, ऑप्शन नंबर थ्री है असम, ऑप्शन नंबर फोर है त्रिपुरा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, असम में चावल की फसल की कटाई पर बिहू त्यौहार मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, विद्यालय में मिड डे मील के समय के लिए कौन सा सबसे प्रासंगिक है? चलिए बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो सबसे प्रासंगिक होगा। ऑप्शन नंबर एक है शिक्षण अधिगम के साथ इसका कोई लेन देन नहीं है। दूसरा ऑप्शन है यह ईवीएस शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा शिक्षण अधिगम का अवसर है। ऑप्शन नंबर थ्री है यह उन छात्रों के लिए है जो विद्यालय में खाली पेट आते हैं। ऑप्शन नंबर फोर है यह शिक्षण अधिगम के बहुत ही मूल्यवान समय को बर्बाद करता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। यह ईवीएस शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा शिक्षण अधिगम का अवसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में गरीबी, निरक्षरता और वर्ग असमानता जैसे सामाजिक मुद्दों पर बल देना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अनुभव इस उद्देश्य की प्राप्ति में अधिक प्रभावी होगा? तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से बिहू त्यौहार किस माह मनाया जाता है? चलिए बताइए बिहू त्यौहार जो होता है वह किस महीने में मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर एक है जनवरी, ऑप्शन नंबर टू है फरवरी, ऑप्शन नंबर थ्री है मार्च और ऑप्शन नंबर फोर है अप्रैल। चलिए बताइए जो बिहू त्यौहार होता है वह किस महीने में मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर वन जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, बिहू त्यौहार जनवरी माह में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इसमें आप लोगों को मैचिंग करनी है। तो एक साइड में कुछ चित्रकारी या कलाकारी दी हुई है और दूसरी साइड में उससे रिलेटेड उसके राज्य दिए हुए हैं। तो बताइए कौन सा किसके साथ में सही मैच करेगा। ऑप्शन नंबर एक है कलमकारी, ऑप्शन नंबर दो है पिथौरा, ऑप्शन नंबर थ्री है बरली और ऑप्शन नंबर फोर है मधुबनी।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा इसमें? कलमकारी आंध्र प्रदेश की फेमस है, पिथौरा मध्य प्रदेश का फेमस है, वर्ली महाराष्ट्र का फेमस है और मधुबनी बिहार का फेमस है। यानी सारे ऑप्शन जो थे वो आमने सामने ही लिखे हुए थे। तो इसके हिसाब से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं next question. Question number twenty nine, Pochampally एक गांव है। यह गांव एक विशेष प्रकार के कपड़ों की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं। यह गांव निम्नलिखित में से किसका भाग है? तो जो पोचमपल्ली गांव है यह किस स्टेट का भाग है, यह आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर एक है केरल, ऑप्शन नंबर टू है कर्नाटक, ऑप्शन नंबर थ्री है आंध्र प्रदेश और ऑप्शन नंबर फोर है तमिलनाडु। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी किया हो जाएगा बिल्कुल सही, यह आंध्र प्रदेश का भाग है। कौन सा? पोचमपल्ली जो गांव है वह आंध्र प्रदेश में पड़ता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, नीता आंध्र प्रदेश जाती है और दो साड़ियाँ खरीदती है जो खास तौर वहीं पर बनाई जाती हैं। ये क्या कहलाती हैं, ये आप लोगों को बताना है। नीता जो है वह आंध्र प्रदेश जाती है और वहाँ पर क्या करती है, दो साड़ियाँ खरीदती है जो एक ख़ास तरीके से बनाई जाती हैं। इन्हें क्या कहते हैं, यह आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर एक है कलमकारी और कंथा, ऑप्शन नंबर टू है पोचमपल्ली और कलमकारी, ऑप्शन नंबर थ्री है पोचमपल्ली और कांजीवरम, ऑप्शन नंबर थ्री है कलमकारी और चंदेरी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर दीजिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। पोचमपल्ली और कलमकारी साड़ियाँ वहाँ पे बनाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, दिरहम किस देश की मुद्रा का नाम है? चलिए बताइए दिरहम जो है वह किस देश की मुद्रा का नाम है? ऑप्शन नंबर एक है जापान, ऑप्शन नंबर टू है Abu Dhabi, option number three है चीन और ऑप्शन नंबर फोर है जर्मनी। सभी को बताना चाहिए दिरहम जो है अबू धाबी की मुद्रा का नाम है। किसका? अबू धाबी की मुद्रा का नाम दिरहम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, नीचे दिए गए शहरों में से किस एक में रेत के पहाड़ जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है पाए जाते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या सही हो जाएगा बताइए। ऑप्शन नंबर एक है काबुल, ऑप्शन नंबर टू है Abu Dhabi, option number three है बर्लिन और ऑप्शन नंबर फोर है थिम्पू। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर दीजिए। तो सभी को बताना चाहिए अबू धाबी में रेत के टीले देखने को मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबू धाबी के विषय में सही कथन चुनिए। चलिए अबू धाबी के बारे में बात करते हैं। तो पहला ऑप्शन है, यह रेगिस्तान इलाके में है, सही है। अबू धाबी में पानी पेट्रोल से महंगा है, सही है। यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है, यह भी सही है। और चौथा ऑप्शन है, अबू धाबी की मुद्रा को दिनार कहते हैं, तो यही इसका गलत हो जाएगा। अबू धाबी की मुद्रा को दिनार नहीं दिरहम बोलते हैं, यानी ए बी सी जिसमें होगा हो जाएगा बिल्कुल सही। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, नीचे दिए गए पहेली को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। कील जैसी दिखती हूँ पर मैं एक कली हूँ। चलिए बताइए इनमें से वह कौन एक है जो कील जैसी दिखती है लेकिन वह एक कली होती है। इसके बारे में हमने थ्योरी वाली क्लासेस में बात भी की थी। क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, वो क्या हो जाएगा, वो लौंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक ऐसे मसाले का नाम बताओ जो हमारे हाजमे को सही रखता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर दीजिए। वह कौन सा मसाला है जो हमारे हाजमे को सही रखता है? ऑप्शन नंबर एक है इलायची, ऑप्शन नंबर टू है सौंफ, ऑप्शन नंबर थ्री है काली मिर्च और ऑप्शन नंबर फोर है जीरा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी किया रहेगा बिल्कुल सही, सौंफ जो होती है वह हमारे पेट को सही रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक ऐसे मसाले का नाम लिखो जो नमकीन और मीठी दोनों चीज़ों में डाला जाता है। चलिए बताइए वह कौन सा मसाला हो जाएगा जो नमकीन व मीठी दोनों चीज़ों में डाला जाता है। पहला ऑप्शन है इलायची, दूसरा ऑप्शन है सौंफ, तीसरा ऑप्शन है काली मिर्च और चौथा ऑप्शन है जीरा। चलिए बताइए इनमें से वह कौन सा मसाला हो जाएगा जो नमकीन व मीठी चीज़ दोनों में डाला जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, काली मिर्च जो होती है, जो ब्लैक पेपर होता है, वह नमकीन व मीठी दोनों चीज़ों में डाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किस राज्य को मसालों का राज्य कहा जाता है? चलिए बताइए इनमें से वह कौन सा राज्य है जिसे मसालों का राज्य कहा जाता है? पहला ऑप्शन है तमिलनाडु, दूसरा ऑप्शन है कर्नाटक, तीसरा ऑप्शन है केरल और चौथा ऑप्शन है गुजरात। चलिए बताइए इनमें से वह कौन सा राज्य है जिसे मसालों का राज्य कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, केरल को मसाले का राज्य कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, गणतंत्र दिवस परेड में कितने तरह के निर्देश दिए जाते हैं? चलिए बताइए जब गणतंत्र दिवस होता है तो वहाँ पे कितने तरह के निर्देश दिए जाते हैं? ऑप्शन नंबर एक है चौदह, ऑप्शन नंबर टू है बारह, ऑप्शन नंबर थ्री है छत्तीस, ऑप्शन नंबर फोर है छब्बीस। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आंसर क्या हो जाएगा। तो हमने जो थ्योरी वाली क्लासेस की थी जिसके अंदर हमने वाहिदा प्रिज्म के बारे में बात की थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो वाहिदा प्रिज्म है वह छत्तीस तरह के निर्देश देती हैं। ये क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्हीं से रिलेटेड लिखा हुआ है, लेफ्टिनेंट कमांडर वाहिदा प्रिज्म यह भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य की रहने वाली हैं? चलिए बताइए जो वाहिदा प्रिज्म जी हैं यह किस राज्य की रहने वाली हैं? ऑप्शन नंबर एक है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन नंबर टू है पंजाब, ऑप्शन नंबर थ्री है उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर फोर है हरियाणा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर दीजिए। तो जो थ्योरी वाली क्लासेस हुई थी उसमें मैंने आपको बताया था जो लेफ्टिनेंट कमांडर वाहिदा प्रिज्म जी हैं यह जम्मू कश्मीर की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं कहलाती है। बताइए वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं? पहला ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा ऑप्शन है वाष्पीकरण, तीसरा ऑप्शन है संगठन और चौथा ऑप्शन है परागण। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर नंबर फोर जिसने भी किया हो जाएगा बिल्कुल सही, पॉलिनेशन के द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहते हैं जो कि आपकी तैयारी के लिए बहुत अच्छी साबित होने वाली हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप लोग इस क्लास की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे हम आपको इसके आंसर के साथ में ही पीडीएफ प्रोवाइड करवाते हैं, जिसमें इसके आंसर भी लिखे होते हैं। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।